नमस्कार दोस्तों, RS designer stitching में आप सभी का स्वागत है। तो आज के वीडियो में sleeve design बनाना बताएंगे। तो इस तरह देखिए हमने आठ इंच लंबाई ले ली है। अब हमें कट करना है। सिंपल स्लीव तीन इंच लेंगे आर्म होल की गोलाई के लिए और इस तरह से निशान करेंगे आर्म होल का। अब इसको यहीं से कट कर लेना है। तो ये हमने कट कर लिया। अब देखिए इस तरह इस पर कट करना है। नीचे से हल्की सी गोलाई देते हुए सीधा निशान ऊपर तक ले जाएंगे। अब इसे कपड़े पर रख के कट कर लेना है। अब कपड़े की सीधी वाली तरफ रखेंगे। देखिए जहाँ से ये निशान किया है वहीं से सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए इस तरह सिलाई लगा ली है। दूसरी तरफ से लगाएंगे तो इस साइड ले आएंगे। अब इसको कट कर लेना है। दो पार्ट इसके होंगे। तो इस तरह से कट कर लिया। अब यहाँ पर कट लगा देंगे। उसके बाद इसे पलट कर सीधा करेंगे। तो बहुत ही प्यारा और आसान सा ये डिजाइन्स लेकर आए हैं। तो इस तरह देखिए सिलाई लगाएंगे। दो दूसरा पार्ट भी सेम तरीके से तैयार करेंगे। तो इस तरह सिलाई लगा ली है। अब देखिए ये बॉर्डर वाला कपड़ा है, इसको कट किया है। चौड़ाई इसकी ढाई इंच है। ढाई इंच का चौकोर कट करने के बाद इस तरह से देखिए मोड़ते हुए सिलाई लगाई। अब दोनों को जोड़ना है। तो इस तरह दोनों डिजाइनों को जोड़ लेंगे। फिर इसी तरह से जितनी लगेंगी सारी लेनी है, पाँच या छः लगेंगी इस पर। तो इसी तरह से सारी फिर बना लेनी है। उसके बाद देखिए इसको इस तरह से लगाना है। बिल्कुल बराबर से मिलाते हुए सभी डिजाइनें इस तरह लगाएंगे। तो देखिए एक तरफ से लगा दिया है, दूसरी तरफ भी बराबर से देखिए इस तरह मिलाते हुए सिलाई लगा लेना है। तो हमने दोनों तरफ से इसे सिलाई लगाकर अच्छे से यहाँ पर लगा दिया है। अब डोरी लेना है। तो देखिए हमने डोरी बना ली है। अब इस तरह से देखिए डोरी से डिज़ाइन होगी बिल्कुल इसके बीचों बीच इस तरह से डोरियों से क्रॉस करते हुए छोटी छोटी सी डिजाइनें क्रॉस करेंगे।
तो इस तरह यहाँ तक लगाना है, फिर साइड में ले जाते हुए सिलाई लगा कर इसे कट कर लेना है। तो इस तरह से देखिए इसे लगा दिया है, ये डोरी वाली डिजाइन्स बना ली है। अब नीचे की तरफ भी छोटी छोटी सी डोरियाँ की डिजाइन से इसी तरह डोरी बनाना है और छोटी छोटी सी कट कर लेना है, लगभग डेढ़ या दो इंच की ले सकते हैं। और इस तरह इसको लगाएंगे। और वहाँ पर देखिए आधा इंच हमने, सॉरी डेढ़ इंच छोड़ दिया है, जितना कपड़ा सिलाई में जाएगा उतना छोड़ देंगे। आप चाहे नाप लगाकर इस तरह लगा सकते हैं। दूसरी साइड से भी इसी तरह से लगा लेंगे। देखिए हमने दोनों साइड से ये डिजाइनें लगा ली है। उसके बाद देखिए इन डिजाइनों में हमें एक एक करके मोतियाँ लगानी हैं। तो इस तरह देखिए इसे लगाने के बाद हमें मोतियाँ इस तरह से लगानी है। हर एक डिजाइन्स के बीच में एक एक करके लगाएंगे और फिर नीचे जो डिजाइन्स है उस पर भी लगाएंगे। तो इसी तरह पूरे पर मोती लगा लेनी है। देखिए हमने पूरे डिजाइन्स पर मोतियाँ लगा ली है। हम नीचे इस तरह से दो लटकने लगा देंगे, छोटी छोटी सी ये दो लटकने इस तरह से लगा देनी है। जितनी बड़ी रखना है उतनी मोतियाँ डाल ली है हमने और इस तरह यहाँ पर लगाएंगे। इस तरह देखिए हमने एक लटकन लगा ली है। इसी तरह से हमें दूसरी भी लगा लेना है। दोनों लटकने बिल्कुल बराबर रखेंगे, तो उतनी ही मोतियाँ डाल रखी है हमने और इस तरह यहाँ पर ले जाकर लगा देंगे। तो लटकन लगाने के बाद हमारा ये डिजाइन्स तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से आप प्यारा सा स्लीव डिजाइन्स का पैटर्न तैयार कर सकते हैं। अगर डिज़ाइन अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक न्यू डिज़ाइन के साथ। धन्यवाद।